Hello everyone, I am Ankit Kumar and I welcome you all to Education Circuit, and today we are going to see the solution of AFCAT two two thousand twenty-three examination. AFCAT two two thousand twenty-three का पहले दिन यानी कि twenty fifth of August two thousand twenty-three को Shift one में जो आपका पेपर हुआ है उसका हम एनालिसिस करेंगे, उसका हम सॉल्यूशन देखेंगे, राइट। और देखो आप सभी क्वेश्चंस को अच्छे से समझना एंड तक, because इससे आपको एक फेयर आइडिया मिलेगा कि भी एग्जामिनेशन में किन टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, किस पैटर्न का पेपर आ रहा है, राइट। तो देखो आप उसी हिसाब से तैयारी करोगे, इससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी। देखो जीके का काफ़ी बड़ा सिलेबस है, तो देखो इधर उधर भटकने की बजाय डायरेक्ट उन चीज़ों को प्रिपेयर करो जो कि आपके एग्जामिनेशन में पूछी जा रही हैं। ओके, जिन लोगों का आगे आने वाली शिफ्ट्स में पेपर है या जो लोग AFCAT की आगे आने वाली साइकिल के लिए तैयारी कर रहे हैं उनको देखो इससे फेयर आइडिया मिलेगा, एकदम अच्छे से ये समझ में आएगा कि भाई AFCAT एग्जामिनेशन की तैयारी हमको कैसे करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं without wasting time. And before starting, इसी टाइप की important classes and AFCAT, C D S, N D A and S S B की प्रिपरेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। टेलीग्राम और ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। ओके, चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि क्या क्या ये क्वेश्चंस थे। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, first women officer to get gallantry award in Indian Air Force, right. Indian Air Force में पहली महिला ऐसी कौन बनी है जिनको कि अभी हाल ही में गैलेंट्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो देखो ये हैं राजस्थान की helicopter pilot wing commander Deepika Mishra. ये AFCAT का जो अभी पहले दिन पच्चीस अगस्त को जो पेपर हुआ है उसकी पहली शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया है, राइट। और देखो जो लोग मेरी क्लासेस को फॉलो करके गए हैं, मैंने कुछ लिमिटेड क्लासेस ही प्रोवाइड कराई थी। एक तो डिफेंस करंट अफेयर्स की सीरीज प्रोवाइड करवाई थी पिछले छः महीनों की, और एक टॉप टेन करंट अफेयर्स की एक वीडियो और मैंने एग्जाम से जस्ट दो दिन पहले डाली थी, राइट। वो जो टॉप टेन करंट अफेयर्स मैंने कराए थे उन करंट अफेयर्स में से देखो आपके इस शिफ्ट में तीन क्वेश्चंस हैं। उस करंट अफेयर्स का जो पहला क्वेश्चन है वो है ये वाला, और जो फोर्थ क्वेश्चन है वो है ये वाला। जो पहला क्वेश्चन है इसमें ये दीपिका मिश्रा वाला, और जो सेवंथ क्वेश्चन है वो है ये वाला। आप जाके देख लेना, ये वाली वीडियो है, इसका पहला क्वेश्चन ये है, फोर्थ ये है और सेवंथ ये है, राइट। तो देखो जिन लोगों ने ये क्लास देख ली होगी उनके नाइन मार्क्स अर्न हुए हैं, ओके। और मैंने देखो थंबनेल पे लिखा हुआ है कि एग्जाम में जाने से पहले इस क्लास को जरूर देख के जाना। और जो रिमेनिंग सेवन क्वेश्चंस हैं उनसे भी देखो क्वेश्चंस डेफिनेटली आएंगे, आगे की जो भी शिफ्ट्स हैं उनमें से आपको डेफिनेटली क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। और जो डिफेंस करंट अफेयर्स की मैंने सीरीज कराई थी उससे देखो एज it is questions आए। ये पहला वाला क्वेश्चन जो है ये उसी से है, ठीक है, उसमें मैंने करा रखा है और बहुत एम्फेसाइज करके मैंने बोला था कि भाई ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पहली बार हो रहा है एयरफोर्स में और महिला से रिलेटेड है, that's why it becomes very very important. Okay, तो देखो आपको पता चल गया होगा कौन है ये, विंग कमांडर दीपिका मिश्रा। अगला क्वेश्चन क्या है कि international man Booker prize दो हज़ार तेईस इसके जो विनर हैं ये किस कंट्री से हैं, राइट। देखो ये जो मैंने क्लास कराई थी इसमें पहला क्वेश्चन ये था और मैंने आपको बोला था कि इंटरनेशनल मैन बुकर प्राइज जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और मैंने ये भी बोला था कि जो इंडियंस ने जो इंटरनेशनल मैन बुकर प्राइज जीता है उनकी बुक्स को भी आप तैयार करके जाना, चार पांच लोग हैं तो ज़्यादा बड़ा कोई ऐसा पढ़ने को उसमें है नहीं, राइट। तो देखो इस बार मैन बुकर प्राइज बुल्गारिया के जॉर्गी गोस्पोदिनोव और एंजेला रोडेल को कंबाइंडली दिया गया था। एंजेला रोडेल ने इस बुक को इस बुक के लिए दिया गया था, इन्होंने इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था, राइट। मैंने खूब ठोक पीट का आपको ये बताया था, एम्फेसाइज किया था, और देखो वही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ गया है। अगला क्वेश्चन क्या है, headquarter of Memorial Human Rights Organisation, right. तो देखो इसका हेडक्वार्टर है मॉस्को में, मॉस्को यानी कि रशिया में। देखो मैंने ये टॉप टेन की क्लास में सेवन्थ क्वेश्चन कराया था नोबेल प्राइज पर, ठीक है। उसमें मैंने ये बोला था कि ऑल दो अभी तक टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के नोबेल प्राइजेज अनाउंस नहीं हुए हैं, लेकिन आपके AFCAT के एग्जामिनेशन में पिछले एक डेढ़ साल से क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं और नोबेल प्राइज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैटेगरी है। और देखो मैंने उसमें दो कैटेगरीज कराई थी, एक लिटरेचर और एक पीस। और पीस के फील्ड में मैंने आपको बताया था कि दो ऑर्गेनाइजेशन और एक पर्सन को मिला है, और देखो उनमें से एक ऑर्गेनाइजेशन है ये ये है रशिया की ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इसको नोबेल पीस प्राइज मिला है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में। मैंने खूब जोर डाल डाल के आपको ये बोला था। तो देखो ये पूछा है कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये कहाँ की है, कहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है, रशिया की है। बताया था मैंने खूब अच्छे से कि ये रशिया की ऑर्गेनाइजेशन है, और एक यूक्रेन की थी और एक पर्सन और थे उसमें बेलारूस के, जिनको कि इन तीनों को कंबाइंडली नोबेल पीस प्राइज दो हज़ार बाईस दिया गया था। ओके, अगला क्वेश्चन देखो क्या है, Nobel prize in the field of medicine and physiology दो हज़ार बाईस। देखो दो क्वेश्चन पूछ लिए हैं आपसे नोबेल प्राइज से, राइट। तो देखो ये किनको मिला है, ये मिला है स्वांते पाबो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफेंस के फील्ड से, फुल फॉर्म ऑफ अवेक्स। तो देखो एवेक्स की फुल फॉर्म होती है airborne early warning and control system. जिन लोगों ने मेरी डिफेंस करंट अफेयर्स देखी थी उसमें मैंने आपको बोला था कि ये जो हमारा एवेक्स सिस्टम है इसको छब्बीस जनवरी पे हर बार दिखाया जाता है। जिन लोगों ने देखी होगी उनको याद आ रहा होगा, यही एग्जैक्ट सेंटेंस मैंने बोला था कि छब्बीस जनवरी पे ये हर बार हम इसको दिखाते हैं परेड में। ओके, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। और देखो ये डिफेंस करंट अफेयर्स वाली क्लास से डायरेक्ट क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, कैपिटल ऑफ कॉन्गो। देखो जब मैं करंट अफेयर्स की क्लासेस लेता हूं तो मैं आपसे बीच बीच में कैपिटल्स पूछता रहता हूं कि भाई इसकी कैपिटल बताइए, इसकी कैपिटल बताइए। और मैंने अभी जल्दी बोला था कि अफ्रीकन कंट्रीज की कैपिटल और ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं इनकी कैपिटल काफ़ी पूछी जाती है आपसे एग्जामिनेशंस में। तो देखो ये कॉन्गो की कैपिटल पूछ ली गई है। अब अदर शिफ्ट्स में और किसी कंट्री की पूछ लेंगे, ठीक है, सोमालिया की पूछ लेंगे या किसी और कंट्री की पूछ लेंगे। तो देखो आपको ये तैयार करने चाहिए। ये सारे टॉपिक्स की मैंने लिस्ट कराई थी एग्जाम से दो तीन दिन पहले, एक सारे टॉपिक्स की लिस्ट बताई थी मैंने आपको जीके की के इन इन टॉपिक्स से क्वेश्चंस आते हैं और देखो उन्हीं से आए हैं। तो देखो कैपिटल और करेंसी भी मैंने बताया था, तो देखो कैपिटल से ये क्वेश्चन है। तो देखो कॉन्गो दो हैं, एक है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और एक है रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। तो देखो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की जो कैपिटल है वो है किंशासा और रिपब्लिक ऑफ कोंगो की कैपिटल है ब्राज़ाविले, ठीक है। देखो ये जो भी क्वेश्चंस हम कर रहे हैं ये स्टूडेंट्स की मेमोरी बेस्ड हैं, जो भी बच्चों ने मुझे बताए हैं और मैंने काफ़ी बच्चों से ये पूछ के क्रॉस चेक करके तब ये क्वेश्चंस मैं यहाँ पे कवर करा रहा हूँ। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, फायर एंड फॉरगेट मिसाइल, ये पूछी गई थी, ये कौन सी मिसाइल को बोलते हैं? तो देखो ये हमारी नाग मिसाइल है जो कि एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, इसको हम फायर एंड फॉरगेट मिसाइल बोलते हैं और इसको हम प्रोस्पिना मिसाइल भी बोलते हैं, इस नाम से भी आपको ये मिल सकती है। और देखो ये क्वेश्चन आपके एस एस बी के लिए भी इंपॉर्टेंट है, यदि आप एस एस बी की तैयारी कर रहे हैं, एस एस बी की तैयारी तो करनी पड़ेगी जब आप एयरफोर्स का पेपर दे रहे हैं तो। तो देखो ये नाग मिसाइल जो कि एक एंटी टैंक मिसाइल है, इसको हम फायर एंड फॉरगेट मिसाइल बोलते हैं क्योंकि इसको एक बार फायर करने के बाद में फिर ये अपने टारगेट को हिट करती है। मैक्सिमम डेंसिटी ऑफ वाटर किस टेम्परेचर पर होती है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है और बहुत दिनों से पूछा जा रहा है, काफी लंबे समय से, और जाने कितने एग्जामिनेशंस में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो देखो वाटर की जो डेंसिटी होती है सबसे ज़्यादा वो होती है फोर डिग्री सेंटीग्रेड पर। देखो यही इसमें इंपॉर्टेंट है, आपके दिमाग में आ रहा होगा कि भाई चार डिग्री सेंटीग्रेड पर ही क्यों होता है, यही इसका जो मेन पॉइंट है ना वो यही है। इसी वजह से ये एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, आई I T में पूछा जाता है, ए I triple E में पूछा जाता है, इंजीनियरिंग के जो, जो भी एग्जामिनेशन होते हैं उनमें काफ़ी बार पूछा जा चुका है, और ये जो आपके कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन हैं उनमें तो ये जाने कितनी बार पूछा जा चुका है। ओके, तो देखो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जो वाटर होता है, जब हम इसको फोर डिग्री सेंटीग्रेड तक लेकर जाते हैं तो फोर डिग्री सेंटीग्रेड पर उसके हाइड्रोजन बॉन्ड्स ब्रेक हो जाते हैं। जब हाइड्रोजन बॉन्ड्स ब्रेक हो जाते हैं तो मॉलिक्यूल्स करीब आते हैं। ओके, और जब करीब आएंगे तो वॉल्यूम कम होगा, और डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मास डिवाइडेड बाय वॉल्यूम। तो जब वॉल्यूम कम होगा तो डेंसिटी बढ़ेगी, और जब हम उसको फोर डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर लेकर जाते हैं तो वो जो मॉलिक्यूल्स होते हैं फिर उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, तो उसमें एक्सपेंशन होता है, उसका जो वॉल्यूम होता है वो एक्सपेंड होता है। तो देखो जब वॉल्यूम एक्सपेंड होगा तो फॉर्मूला क्या है, density is equal to mass upon volume. तो देखो डेंसिटी घटेगी। ओके, तो देखो पहले बढ़ती है और फिर घटती है, इसका ग्राफ बनता है। ये इंजीनियरिंग के जो एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उसमें इसको बहुत अच्छे से पढ़ाया जाता है, तभी से आई I T वगैरह जो लोग पढ़ रहे हैं, जिन्होंने पढ़ी है उनको पता होगा, राइट। अगला क्वेश्चन देखो क्या है पॉलिटी से, आर्टिकल ऑफ इमरजेंसी। जो हमारी कंट्री में इमरजेंसी होती है उससे रिलेटेड आर्टिकल पूछा गया है। मैंने देखो आपको बोला था उस क्लास में जिसमें मैंने जी के की लिस्ट कराई थी कि पॉलिटी में आर्टिकल्स और संविधान का कौन सा पार्ट किस कंट्री के संविधान से लिया गया है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। यहाँ से सेट पैटर्न के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखो आपसे सेट पैटर्न का क्वेश्चन पूछ लिया पूछ लिया है कि फाइनेंशियल इमरजेंसी कौन से आर्टिकल से रिलेटेड है, कौन से आर्टिकल में आती है। तो देखो हमारे तीन आर्टिकल हैं इमरजेंसी से related, three fifty two, three fifty six and three sixty, right. Three fifty two में होती है नेशनल इमरजेंसी, और थ्री फिफ्टी सिक्स में होती है स्टेट इमरजेंसी, और थ्री सिक्सटी में होती है फाइनेंशियल इमरजेंसी, राइट। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, पॉलिटी के ये स्टैंडर्ड फैक्चुअल टाइप के क्वेश्चन हैं, राइट, सभी को पता होता है। नेक्स्ट is operation करुणा। मैंने देखो आपको खूब जोर दे दे के बोला था डिफेंस करंट अफेयर्स में कि डिफेंस के जो ये ऑपरेशंस होते हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, right. Operation, joint military exercises, तो आप प्लीज़ इनको अच्छे से तैयार करके जाना। तो देखो ऑपरेशन करुणा इंडिया ने म्यांमार में लॉन्च किया था, और क्यों किया था कि म्यांमार में अभी देखो हाल ही में इस साल जो साइक्लोन मोका आया था उसमें जो लोगों को वहाँ पे दिक्कत आई थी उसमें म्यांमार की मदद करने के लिए इंडिया ने ये ऑपरेशन लॉन्च किया था, राइट। अब देखो आगे आने वाली शिफ्ट्स में क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ऑपरेशन कावेरी हो गया जिसमें कि हम इंडियंस को सूडान से इवैक्यूएट करके लाए। ऑपरेशन गंगा पूछा जा सकता है जिसमें कि हम इंडियंस को यूक्रेन से इवैक्यूएट करके लाए। अगला क्वेश्चन क्या है कि कॉमनवेल्थ गेम्स जो हुए हैं दो हज़ार बाईस में इंग्लैंड के बर्मिंघम में, उसमें कौन से गेम को इंट्रोड्यूस किया गया था, यानी कि कौन से गेम को डेब्यू कराया गया था। तो देखो ये गेम है, एक तो फीमेल क्रिकेट था, ठीक है, फीमेल क्रिकेट, और एक था बास्केटबॉल थ्री बाई थ्री, इसको काफ़ी लंबे समय के बाद में फिर से ऐड किया गया था। देखो यदि आपको ये क्लास, ये सॉल्यूशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करना। और इसी तरीके से मैंने प्रीवियस ईयर्स के जो आपके क्वेश्चन पेपर रहे हैं वेरियस शिफ्ट्स के AFCAT के, उनके भी मैंने सॉल्यूशन करा रखे हैं। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन देखते हैं। देखो और क्वेश्चन क्या पूछा, ओलंपिक का जो लोगो होता है उससे क्वेश्चन पूछा, राइट। ओलंपिक के लोगो में पांच रिंग्स होती हैं और पांचों अलग अलग कलर की होती हैं। तो देखो क्वेश्चन क्या पूछा है कि जो ग्रीन कलर की रिंग है वो कौन से कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करती है। तो देखो ओलंपिक के लोगों में पांच कलर की जो रिंग्स होती हैं वो कौन कौन से कलर्स की होती हैं, एक तो रेड होती है, एक ग्रीन, एक black, blue and yellow. Red जो होती है वो अमेरिकन कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करती है, ग्रीन रिंग ओशिनिया को रिप्रेजेंट करती है, और ब्लैक अफ्रीका को करती है, और ब्लू यूरोप को करती है, और येलो एशिया को करती है। ओके, देखो आपको ये सारी चीज़ें पता होना चाहिए, इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, फैक्चुअल टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एस एस सी में भी और AFCAT में इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है, राइट। और देखो आपकी आगे आने वाली शिफ्ट्स में इसमें पूछा है ग्रीन कलर, आगे आने वाली शिफ्ट में ब्लैक पूछ सकता है, ब्लू पूछ सकता है, येलो पूछ सकता है या रेड पूछ सकता है। ओके, तो देखो ये आपके तैयार होने चाहिए। ये देखो हिंट है, टॉपिक वही होंगे, क्वेश्चन इधर उधर होंगे लेकिन टॉपिक वही होंगे, आपको पैटर्न पता चल रहा होगा एग्जाम का, राइट। अगला क्वेश्चन देखो हिस्ट्री से क्या पूछा था कि जो इंडियन कांग्रेस थी और उसका जो सूरत स्प्लिट सेशन हुआ था नाइनटीन सेवन में, उसके प्रेसिडेंट कौन थे। ओके, तो देखो इसके प्रेसिडेंट थे रास बिहारी घोष। देखो ये जो सेशन हुआ था इसमें Indian National Congress two parts में डिवाइडेड हो गई थी, गरम दल और नरम दल। देखो मॉडर्न हिस्ट्री का पार्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं अक्सर बोलता रहता हूँ कि ये जो अधिवेशन यानी कि ये जो हमारे सेशंस हुए हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। और ये जो वायसराय के टाइम पे जो भी एक्टिविटीज़ हुई हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। I keep telling it in my classes, right. जो लोग फॉलो करते हैं उनको पता होगा और जिन्होंने तैयारी किया उनको बेनिफिट मिला होगा। अभी मेरे को काफ़ी सारे कमेंट मिले हैं कि सर जो आपकी डिफेंस करंट अफेयर्स थी और जो आपने टॉप टेन करंट अफेयर्स कराए थे उसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन आए थे, राइट। अगला क्वेश्चन देखो क्या था कि महात्मा गांधी की पहली पब्लिक अपीयरेंस कब हुई थी। तो देखो ये हुई थी नाइनटीन सिक्सटीन में बी एच यू में, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि highest peace time gallantry award क्या है। देखो गैलेंट्री अवार्ड आप सभी को पता होंगे। यदि हम वॉर टाइम की बात करें तो वॉर टाइम में होते हैं परमवीर चक्र, महावीर चक्र और फिर वीर चक्र। और यदि हम पीस टाइम की बात करें तो होता है अशोक चक्र, then कीर्ति चक्र एंड then शौर्य चक्र। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? अशोक चक्र, राइट। पीस टाइम की हम बात कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या है कि कवच सिस्टम जो है ये किससे रिलेटेड है। तो देखो ये इंडियन रेलवे ने अभी हाल ही में इसको लॉन्च किया था। बालासोर में जो वो ट्रेन से रिलेटेड हादसा हुआ था उसके बाद में इसको लॉन्च किया गया था। कवच सिस्टम देखो क्या है कि जैसे ही एक्सीडेंट की कोई संभावना बनती है तो ये ऑटोमेटिकली ट्रेन को रोक देगा, ठीक है। ट्रेन का जो एक्सीडेंट होगा वो बच जाएगा, उसको हम अवॉइड कर सकते हैं, अपनी ट्रेन को और यात्रियों को हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो, तो देखो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और देखो आगे आपके पेपर में और आगे आने वाले एग्जामिनेशंस में भी ये आएगा, राइट। आगे आने वाले एग्जामिनेशंस में C D S, N D A के हों चाहे एस एस सी के हों, ये क्वेश्चन जरूर आएगा क्योंकि ये काफ़ी बड़ी बात है। अगला क्वेश्चन देखो क्या था कि इंडिया और सिंगापुर की एयरलाइंस के बीच में जो जॉइंट वेंचर है उसका क्या नाम है। तो देखो उसका नाम है विस्तारा, विस्तारा एयरलाइंस। आपने देखा होगा ये जो हमारी पैसेंजर फ्लाइट्स होती हैं, आपने देखा होगा विस्तारा लिखा हुआ होता है। जब आप एयरपोर्ट पर जाते हैं या वैसे उड़ते हुए भी देखते हैं तो विस्तारा लिखा हुआ होता है। ओके, तो ये इंडिया और सिंगापुर की एयरलाइंस का एक जॉइंट वेंचर है। देखो यदि आपको अच्छे लग रहे हो तो प्लीज लाइक जरूर करना। लाइक से ही पता चलता है, नंबर ऑफ लाइक से ही हमको पता चलता है whether it is useful और नॉट, आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। देखो कोई डायरेक्ट बात तो होती नहीं है, राइट। अगला क्वेश्चन देखो क्या पूछा था, फोक म्यूजिक ऑफ राजस्थान। तो देखो राजस्थान के कई नामी गिरामी म्यूजिक हैं, राजस्थान काफ़ी फेमस है म्यूजिक के लिए। तो जैसा मुझे बच्चों ने ऑप्शंस बताए हैं तो देखो ये मांद, मांद जो है ये राजस्थान का फोक म्यूजिक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और क्वेश्चन देखो क्या पूछा गया था पॉलिटी से कि यूनियन एग्जीक्यूटिव जो है उसमें कौन इसका पार्ट होता है, ऑप्शंस दिए हुए थे। तो देखो यूनियन एग्जीक्यूटिव में कौन कौन होते हैं, एक तो अटॉर्नी जनरल होता है, एक प्रेसिडेंट होता है, एक वाइस प्रेसिडेंट होता है, एक पी एम होता है और एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होता है, राइट। तो देखो इनमें से जो आपके ऑप्शंस में था वो आंसर था, जैसा मुझे बच्चों ने बताया था, तो अटॉर्नी जनरल आपके ऑप्शन में था, तो ये आंसर हो जाएगा। इसके अलावा अटॉर्नी जनरल नहीं था और कोई होगा इनमें से तो वो आंसर हो जाएगा, राइट। अगला क्वेश्चन देखो क्या है जो कि स्पोर्ट्स के फील्ड से है और क्रिकेट से है। क्वेश्चन क्या है कि न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने अभी इसी बार इसी साल फीमेल क्रिकेट में एक अवार्ड इंट्रोड्यूस किया है, तो उसका नाम पूछ रहे हैं कि भाई उसका क्या नाम है। तो देखो उसका नाम है डेबी हॉकी मेडल, राइट। देखो अब इसमें बच्चे क्या है कंफ्यूज होंगे कि भाई हॉकी आ रहा है तो हॉकी है तो क्रिकेट से तो कोई मतलब है नहीं, हॉकी से रिलेटेड है, लेकिन ये क्या है, ये क्रिकेट के लिए, फीमेल क्रिकेट के लिए एक मेडल है, उसमें फीमेल क्रिकेट में ये मेडल दिया जाए। क्या नाम है इसका, डेबी हॉकी मेडल। अगला क्वेश्चन देखो क्या था, हाई एल्टीट्यूड वॉरफेयर स्कूल ये कहाँ पर है। तो देखो ये गुलमर्ग में है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस बार जो टेरिटोरियल आर्मी का जो एग्जामिनेशन हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखो ये एज it is repeat हो गया। I keep telling you that कि डिफेंस के जो भी पेपर्स होते हैं आप प्लीज उनको करते रहा करो डिफेंस के पेपर्स के लिए। यदि आप C D S N D A देने जा रहे हैं तो देखो आपका ये AFCAT का एनालिसिस, टेरिटोरियल आर्मी का एनालिसिस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनसे देखो as it is question copy paste हो जाते हैं। अगली बार जब आप AFCAT दोगे तो आपको फेयर आइडिया मिलेगा कि भाई कहाँ कहाँ से कैसे कैसे किन किन टॉपिक से क्वेश्चंस आते हैं, राइट। तो देखो ये टेरिटोरियल आर्मी का एज it is question है, ओके।
अगला क्वेश्चन देखो क्रिकेट से क्या पूछा है कि जो क्रिकेट का बैट होता है उसकी लेंथ कितनी होती है। तो देखो इंचेस में बात करें तो अड़तीस इंचेस ये मैक्सिमम होती है और सेंटीमीटर्स की बात करें तो छियानवे पॉइंट पाँच सेंटीमीटर्स ये इसकी लेंथ होती है। और क्वेश्चन देखो क्या पूछा है कि एटमॉस्फेयर की जो लेयर्स हैं उसमें जो वेदर चेंज होता है वो कौन सी लेयर से रिलेटेड है। तो देखो ये ट्रोपोस्फेयर से रिलेटेड है। अब देखो इस शिफ्ट में तो पूछ लिया ट्रोपोस्फेयर से रिलेटेड क्वेश्चन, अगली शिफ्ट में ओजोनोस्फेयर से पूछ सकता है या किसी और लेयर से पूछ सकता है, पूछ लेगा कि सैटेलाइट कौन सी लेयर में होते हैं। ओके, तो देखो ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको डायरेक्ट हिंट मिल रहा है कि भाई इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। देखो जीके का सिलेबस बहुत बड़ा है, जीके एक तरीके से समुद्र है। अब वो उस समुद्र में से कहाँ कहाँ से चम्मच से थोड़ा थोड़ा पानी भर रहा है वो आपको पता चल रहा है कि भाई इन इन पॉइंट से इन इन जगह से वो थोड़ा थोड़ा पानी भर रहा है, यहाँ से वो क्वेश्चन को उठा रहा है। तो आपकी वो चीज़ें तैयार होनी चाहिए, फटाफट उनको तैयार कर लेना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, उसने सी बी आई का मोटो पूछा है। तो देखो सी बी आई का मोटो क्या है, industry, impartiality and integrity, right. ये देखो मोटोज भी काफी पूछे जाते हैं एग्जामिनेशंस में आजकल। और क्वेश्चन देखो उसने क्या पूछा है, कंट्रीज जो कि कैस्पियन सी से बॉर्डर शेयर करती हैं। देखो ये न्यूज में रहा था, ये अजरबैजान वाले रीजन में जो कन्फ्लिक्ट हुई थी, हमने पिनाका रॉकेट सिस्टम भी बेचा था, राइट, हमने मदद की थी दूसरी कंट्री की, तो देखो इसलिए काफी न्यूज में था और देखो इससे क्वेश्चन पूछ लिया। तो देखो कैस्पियन सी से जो बॉर्डर शेयर करती हैं कंट्रीज वो हैं Kazakhstan, Azerbaijan, Turkmenistan, Iran and Russia. और देखो क्वेश्चन क्या पूछा है डे से, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे किस दिन मनाया जाता है। तो देखो ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। मैंने आपको देखो वो जो लिस्ट बताई थी ना जीके के टॉपिक्स की, उसमें मैंने बोला था कि अभी करंट में जो इंपॉर्टेंट डेज रहे हैं, तो देखो जुलाई का पूछ लिया उसने, एक डेढ़ महीने पहले का पूछ लिया। तो वर्ल्ड पॉपुलेशन डे ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है और थीम भी पूछ ली जाती है। और देखो बुक एंड ऑथर से जो क्वेश्चन पूछा है वो है बायोपिक आठ सौ, ये किससे रिलेटेड है, किसकी ये बायोपिक है। तो देखो ये है श्रीलंका के star spinner off spinner Muttiah Muralitharan, ये इनकी लाइफ से रिलेटेड है। और आठ सौ का मतलब है कि इन्होंने आठ सौ विकेट्स लिए हैं टेस्ट क्रिकेट में और ये दुनिया के इकलौते गेंदबाज हैं जिन्होंने कि आठ सौ विकेट्स लिए हैं, राइट। आठ सौ विकेट्स के बाद में इन्होंने रिटायरमेंट ले ली थी। आप सभी लोगों को पता है इंडिया में क्रिकेट को पूजा जाता है, तो बच्चों बच्चों को पता होगा ये बात, ठीक है। इनके बाद में शेन वॉर्न ने सबसे ज्यादा विकेट्स लिए हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या था, गरुड़ एक्सरसाइज। देखो मैं हर बार आपको एम्फेसाइज करके बोलता था डिफेंस करंट अफेयर्स की सीरीज में कि भाई ये जो एक्सरसाइजेज हैं डिफेंस के फील्ड से, एक्सरसाइजेज से अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है। और देखो क्वेश्चन आया है। और देखो ये गरुड़ एक्सरसाइज इंडिया और फ्रांस की एयरफोर्स के बीच में होने वाली एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, एक जॉइंट एयर एक्सरसाइज है। और देखो इन्होंने फ्रांस वाली क्यों पूछी है, क्योंकि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का बैस्टिल डे परेड पर जो दौरा रहा था ना वो काफी इंपॉर्टेंट था। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को गेस्ट ऑफ ऑनर दिया गया था। हमारी इंडियन ट्राई सर्विस ने वहां पर परेड में पार्टिसिपेट किया था। राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट ने भी वहां पर एयर शो में पार्टिसिपेट किया था। हमारी फ्रांस के साथ में डील्स हुई थी, स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन की डील हुई और naval version of Rafale fighter aircraft की डील हुई और साफरान कंपनी के साथ में इंजन्स बनाने की डील हुई। तो इस वजह से फ्रांस के साथ में जो हमारे रिलेशंस हैं अभी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहे हैं, अभी न्यूज़ में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है। देखो बैस्टिल डे भी मैंने कराया था उस टॉप टेन में, आप देख लेना। तो मैंने बोला था कि फ्रांस के साथ में जो जो भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। तो देखो ये पूछ लिया। और क्वेश्चन क्या पूछा था, A I super computer, artificial intelligence super computer जो है उसका क्या नाम है, तो इसका नाम है ऐरावत। और देखो ये कंप्यूटर से रिलेटेड कई बार एग्जामिनेशंस में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। डिफेंस में आपके टेरिटोरियल आर्मी हो या आपकी C D S, N D A, AFCAT वगैरह, ये जो सुपर कंप्यूटर हैं इससे रिलेटेड काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। परम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और देखो क्या पूछा था, altitude of J and K, Jammu and Kashmir का एल्टीट्यूड क्या है, तो देखो ये है one thousand eight hundred and fifty metres और फीट की बात करें तो six thousand seventy feet, right. देखो कोई मिस्टेक हो गई है तो उसके लिए I am really sorry. ये वो क्वेश्चंस हैं जो कि बच्चों ने भेजे हैं, मेमोरी बेस्ड हैं, काफ़ी क्रॉस चेक करने के बाद में मैंने ये क्वेश्चंस बनाए हैं। इसी वजह से ये एनालिसिस थोड़ा लेट पब्लिश किया गया है क्योंकि कोई गलती ना हो जाए, उल्टा सीधा कुछ इसमें क्वेश्चन ऐड ना हो जाए। ओके, तो मैंने क्रॉस वेरीफाई करने के बाद में ही ये सारे क्वेश्चंस जो बच्चों ने बताए हैं वो मैंने कवर करे हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि क्वेश्चंस तो ट्वेंटी फाइव होते हैं, आपने थर्टी करा दिए। तो देखो एक दो क्वेश्चन ऐसे हैं, हो सकता है कि बच्चों के दिमाग में थोड़ा ऊपर नीचे हो गया हो, तो मैंने वो भी कवर कर लिए हैं इसमें। तो देखो ये हैं जीके के सेक्शन में पूछे गए क्वेश्चंस, और जीके ही काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, अदर सेक्शंस को तो बच्चे तैयार कर लेते हैं। इंग्लिश में और रीजनिंग में जो कुछ क्वेश्चंस बच्चों ने बताए हैं उनको भी देख लेते हैं। देखो ओड वन आउट से क्या क्वेश्चन पूछा गया था, क्वे, स्टर्न, डेक एंड बो। तो देखो इसमें क्वे को छोड़कर बाकी सारी चीज़ें जो हैं ये शिप का पार्ट होती हैं, और ये जो क्वे है ये शिप का पार्ट नहीं होती है, तो इसका आंसर होगा क्वे। और देखो एंटोनियम्स में क्या पूछा था, बेरेटेड। बेरेटेड का मतलब क्या होता है, स्कोल्डिंग। तो देखो स्कोल्डिंग का उल्टा, उसका जो विपरीत होगा, जो ऑप्शन में दिया होगा वही आपका आंसर होगा। तो देखो ऑप्शंस तो बच्चों ने मुझे बताया नहीं कि भाई ऑप्शन में क्या था, क्योंकि यार बच्चों के दिमाग पे भी इतना प्रेशर रहता है, इतने दिन से तैयारी कर रहे होते हैं, क्या क्या याद रखेंगे। सिनोनियम में क्या पूछा था, पेंसिव का सिनोनियम पूछा था। देखो पेंसिव का मतलब क्या होता है कि हम गहराई में जाके विचाराधीन है, डीपली थिंक कर रहे हैं। और देखो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में क्या पूछा था कि स्क्विरल्स के नेस्ट को क्या बोलते हैं, तो इसको ड्रे बोलते हैं। और वेन डायग्राम की बात करें तो वेन डायग्राम में पूछा गया था सन, मून और प्लानेट, इन तीनों के बीच में वेन डायग्राम क्या बनेगा। तो देखो इनके बीच में क्या बनेगा, ये है प्लानेट, मून ना ही प्लानेट है ना ही स्टार है, ओके, सन एक स्टार है। तो देखो इस तरीके से इसका वेन डायग्राम बनेगा, ये एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेंगे, एकदम सेपरेट सर्कल्स बनेंगे। ओके, तो देखो ये है आपके AFCAT two two thousand twenty three के ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को पहली शिफ्ट में जो एग्जाम हुआ है उसके जो बच्चों ने मुझे क्वेश्चंस भेजे हैं, काफ़ी क्रॉस चेक करने के बाद में मैंने इनको लिया है, कवर किया है। ये है उसका सॉल्यूशन। I hope आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा और आपको इससे काफ़ी मदद मिलेगी आगे आने वाली शिफ्ट्स में और आगे आने वाली साइकिल्स में, राइट। यदि आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिए और कोई सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ओके, इसी तरीके की इंपॉर्टेंट क्लासेस पाने के लिए और AFCAT, C D S, N D A और एस एस बी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आगे आने वाली क्लासेस में मैं आपको अपना एस एस बी का जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है उसको मैं शेयर करूंगा, मेडिकल से रिलेटेड जो भी बातें हैं उनको मैं शेयर करूंगा, जिससे कि आपके साथ में कोई ऐसी कोई मेडिकल में दिक्कत ना हो जो आपको एंड मोमेंट पर जाके पता चले। ओके, तो चलिए बढ़िया से तैयारी करिए and all the very best for your written examination and then for your S S B interview. And that's all for today in this class. Bye for now.